जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, दो लौंग हाथ में रख के सात बार इस मंत्र को बोल के अपने हाथ में आपको फूंक मारनी है। जिस देवी देवता से बात करनी है आप लोगों को, वो देवी देवता आपके पास एक सेकंड में आएगा, जैसे कि माता काली। जी हाँ भक्तों, जो जो लोग माता काली से बात करना चाहते हैं पर उनको तरीके ही नहीं पता कि माता से बात कैसे की जाती है, तो वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें तो कुछ पता ही नहीं है कि भाई माता से, देवी देवता से कैसे बात करी जाती है। जिन लोगों का गुरु होता है तो गुरु तो सब कुछ बता देता है, जिनका गुरु नहीं है तो उन्हें बेचारों को कोई नहीं बता पाता। तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहें। अगर आप इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहेंगे, लास्ट तक इसे पूरा देखेंगे, तभी आपकी समझ में आएगा। अगर आप आधी अधूरी वीडियो देखोगे तो आपकी समझ में कुछ भी नहीं आने वाला। यहाँ पे मैं आपको एक छोटा सा कार्य बताऊंगी जो केवल आपके पास दो लौंग होनी चाहिए, ठीक है। सात बार आपको एक मंत्र बोल बोलना है जो मैं मंत्र आपको बताऊंगी, और फूक मारनी है आपको तीन बार, ठीक है। फूक मार के आपको उस लौंग को कहाँ रखना है सब कुछ बताऊंगी। और जो मैं मंत्र बताने जा रही हूँ वो माता काली का बीज मंत्र है, और ये एक ऐसा मंत्र है कि ये इतना पावरफुल मंत्र है कि आप इस मंत्र के बारे में कभी भी समझ नहीं सकते। जब आप इसे बोलोगे, आप इसके चमत्कार दिख देखोगे, तभी आपको पता चल पाएगा कि ये मंत्र कितना ज़्यादा पावरफुल है। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो जी जितने भी काली माता के भक्त हैं और अन्य देवी देवता के भक्त हैं, आज मैं उन लोगों को एक ऐसा तरीका बताने जा रही हूँ देवी देवता को बुलाने का, जिस तरीके का अगर वो इस्तेमाल करते हैं तो भाई उनके पास वो देवी देवता आएगा जिसको वो बुलाना चाहते हैं, जिससे वो बात करना चाहते हैं। एक सेकंड में दौड़ा दौड़ा वो देवी देवता आएगा। जैसे कि माँ काली को बुलाना चाहोगे, उनसे बात करना चाहोगे तो इस तरीके से आप आसानी से कर सकते हो। तो देखिए, आपको सबसे पहले दो लौंग ले लेनी है साबुत साबुत, ठीक है, और बड़ी बड़ी लौंग होनी चाहिए और फूल वाली लौंग होनी चाहिए। दो लौंग आपको साबुत ले लेनी है। और लौंग का आपको करना क्या है, लौंग को आप लोगों को अपने हाथ में, सीधे हाथ में रख के अपने सर से लेके पैर तक उसे उतार लेना है, ठीक है। सात बार आपको उतारना है और सात बार ही मंत्र बोलना है। मंत्र बोलते बोलते आप उतारोगे। और मंत्र बता देती हूँ, ध्यान से सुनो। ओम क्रीन क्रीन दक्षिणेश्वर काली के क्रीन क्रीन नमः, ठीक है। ये प्यारा सा मंत्र जो मैंने आपको बताया है, ये महाशक्तिशाली मंत्र है माता दक्षिणेश्वर काली का। और ये एक ऐसा मंत्र है कि ये हर चीज़ पे कार्य करता है। ऐसा नहीं है, ये जितनी भी भक्तावल लाइन में भक्ति पूजा पाठ में चीज़ें की जाती हैं, जैसे शक्ति प्राप्त करना, सिद्धि प्राप्त करना, साधना प्राप्त करना, माता की योगिनी शक्ति प्राप्त करना, माता की कृपा प्राप्त करना, इन सब चीज़ें से आप इस मंत्र से प्राप्त कर सकते हैं। ये हर चीज़ में मंत्र कार्य करता है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, दो लौंग को अपने ऊपर से उतार के सात बार और सात बार ही आपको इस मंत्र को बोलना है। जब आप इस मंत्र को सात बार बोल लोगे तो आपको लौंग को अपने हाथ में ही रखना है और उसमें आपको अपने मुंह से तीन फूंक मार देनी है, ठीक है। तीन फूंक मार के आप इसको, जो लौंग है, इस लौंग को आप कहीं भी मतलब अपने घर से बाहर रख दें, समझ रहे हैं आप लोग, अपने घर से कहीं भी बाहर रख दें, जैसे पीपल पे, मंदिर में, चौराहे पे, कहीं भी जहाँ मर्जी आप इसे रख सकते हैं, लेकिन अपने घर से बाहर ही रखनी है। और ये कार्य आपको शनिवार के दिन करना है या फिर मंगलवार के दिन, ठीक है। मान लीजिए आप ये कार्य कर लेते हैं तो उसके बाद आपको क्या करना है, ये कार्य आपको कम से कम दो तीन बार करना है। ऐसे मत सोचना कि पहली बार आप करोगे तो पहली बार में ही आपके पास माता काली आ जाएगी और देवी देवता आ जाएंगे। पहली बात तो देखिए, आपके पास अगर आप माता काली की पूजा करते हो तो माता काली आएगी, और जो आपके घर के सदियों से देवी देवता पूजते आ रहे हैं पीढ़ी दर पीढ़ी में, वो देवी देवता भी आपके पास आएगा, ठीक है। बाहर का कोई देवी देवता आपके पास नहीं आने वाला, सिर्फ आपके घर के आएंगे। और दूसरी ओर जिसकी आप मान्यता पूजा पाठ कर रहे हैं, चाहे वो देवी हो देवता हो, वो आएंगे आपके पास, ठीक है। तो मैंने आपको सब कुछ बता दिया और आपकी समझ में भी आ ही गया होगा। जब आप ये कार्य करेंगे उसके बाद आप दो तीन दिन बाद माता काली को अपने पास बुलाएंगे, फिर देखना माँ काली आपके सामने कैसे एक सेकंड में आकर खड़ी हो जाएगी। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता आपकी मनोकामना पूरी।